प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोधी ने आज गुजरात के सूरत हवाई अर्डे पर नए टर्मिनल भवन का उदगातन किया। उन्होंने तहलते हुए नए टर्मिनल भवन का अवलोकन किया। प्रधान मंत्री ने एक स्पर पोस्ट किया। सूरत में नया एकिकृत टर्मि को बेहतर बनाएगी बलकि आर्थिक विकास परेटन और हवाई संपर्क सुविधा को भी बढ़ावा देगी तर्मिनल भवन दिन की सरवाधिक वेस्ट अवधी के दोरान 1200 घरेलू यात्रियों और 600 अंतरराश्ट्रिय यात्रियों को संभालने में सक्षम है और इस भवन में स चमता 55 लाग तक बढ़ जाएगी चूंकि टर्मिनल भवन सूरत शहर का प्रवेश द्वार है इसलिए इसे स्थानिय संस्कृती और विरासत के अनुरूप डिजाइन किया गया है ताकि मूल तत्व आंतरिक और बाहरी सजजा दोनों में प्रतिबिम्बित हो सके तथा आग सम्रिद्ध और पारंपरिक लकडी के काम के साथ यात्री अनुभव को सम्रिद्ध करना है ग्रिह फोर के अनुरूप तैयार किया गया हवाई अड़े का नया टर्मिनल भवन दोहरे सुरक्षा आवरन वाली छत प्रनाली उर्जा बचत के लिए कैनोपी ताप का कम अवशो करने वाली डबल ग्लेजिंग यूनिट, वर्षा जल संचेन, जल शोधन सहंत्र, सीवेज शोधन सहंत्र, परिद्रिशे निर्मान के लिए शोधित जल का उप्योग तथा सोर उर्जा सहंत्र जैसी सतत विकास से जुड़ी विभिन सुविधाओं से सुसजजित है विडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद